Good evening friends, welcome back to digital platform of online study Adda. मैं अरुण तिवारी आप लोगों का Online Study Adda के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, बड़े खेद के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि लास्ट जो वीडियो था, that was video number 19, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स थी हमारे ब्रॉडबैंड की स्पीड को लेकर के बहुत ज़्यादा बफरिंग हो रही थी और बहुत ज़्यादा लैग था। हमारे स्टूडेंट्स ने बार बार आग्रह किया कि इसको दोबारा से आप डालिए। तो आज मैं इसको लाइव क्लास के रूप में न डाल करके एक वीडियो रिकॉर्डिंग की तरह से डालने की कोशिश कर रहा हूँ। आज भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, बट उम्मीद करता हूँ कि वो उस दिन वाली प्रॉब्लम नहीं आएंगी। थोड़ा सा आपको ऑडियो में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, बट कोशिश की है मैंने सुधारने की। देखते हैं हम कितना सक्सेसफुल हो पाए। तो दोस्तों, हम लास्ट वीडियो जो था that was conversion of number system from decimal to binary, उसी को इस बार फिर से रिपीट कर रहे हैं। Conversion from decimal to other number system में आज हम Binary में कन्वर्जन की बात करेंगे। अगर आप किसी भी डेसिमल Number System में जो नंबर है उसे Binary में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसका सबसे आसान तरीका है नंबर को हम 2 से भाग दें और जो रिमाइंडर आए उसको साइड बाय साइड लिखें, और ये प्रोसेस तब तक रिपीट करते रहें जब तक कि हमारा नंबर 0 में ना बदल जाए। तो जैसे ही आपका नंबर 0 में बदल जाए, अब आप क्या करें, उसके रिमाइंडर्स को रिवर्स ऑर्डर में लिखें तो हमें आंसर मिल जाएगा। ये आपका तरीका है किसी भी होल नंबर को जो कि डेसिमल में है, इंटीजर को जो कि डेसिमल में है, उसे हम क्या करें, Binary में बदलें। यहाँ पर आपके स्क्रीन पर ये जो एग्जाम्पल है ये हमने एक दिखाने की कोशिश की है। अगर हमारे पास 67 है जो कि डेसिमल में है, इसे हम Binary में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए हम करेंगे क्या, 67 को 2 से भाग देंगे जैसा कि हमने यहाँ पे किया है। तो हमारा क्वोशंट आया 33 और रिमाइंडर आया 1। फिर हमने 33 को 2 से भाग दिया, 16, रिमाइंडर आया 1। आप देखेंगे रिमाइंडर हमने साइड बाय साइड लिखा हुआ है। फिर हमने 16 को 2 से भाग दिया 8, रिमाइंडर 0, 8 को भाग दिया 4, रिमाइंडर 0, 4 को भाग दिया 2, रिमाइंडर 0, 2 को भाग दिया 1, रिमाइंडर 0, 1 को भाग देंगे तो 0, रिमाइंडर 1। तो अब हम इसको नीचे से ऊपर की दिशा में लिखेंगे तो 1 1 2 3 4 बार 0 और 1 1। तो ये हमारा नंबर है 1 4 times 0 11 in binary. अगर 67 को कन्वर्ट करेंगे तो ये आएगा 1 4 times 0 11। चलिए एक एग्जाम्पल और करते हैं, इसको आप देखिए। हम अगर 35 को कन्वर्ट करना चाहें किसमें, Binary में। ये हमारा डेसिमल Number System में 35 है। अगर हम इसे कन्वर्ट करना चाहें Binary में तो क्या करेंगे, हम पहले 35 लिख लेते हैं, इसको 2 से भाग दें, 17 टाइम्स जाएगा, रिमाइंडर आएगा 1, ठीक है। अब फिर 17 को हम 2 से भाग दें, 8 टाइम्स जाएगा, 2 8 16, रिमाइंडर अगेन 1। फिर 8 को हम 2 से भाग दें, 4 टाइम्स जाएगा, रिमाइंडर हो जाएगा 0। फिर हम 2 से भाग दें, 2 टाइम्स जाएगा, रिमाइंडर आ जाएगा 0। फिर 2 से भाग दें, 1 टाइम्स जाएगा, रिमाइंडर हो जाएगा 0। अब इस 1 को अगेन 2 से भाग देंगे तो 0 टाइम्स जाएगा और रिमाइंडर आएगा 1। अब इस रिमाइंडर को विपरीत दिशा में नीचे से ऊपर की तरफ लिखें तो 35 in decimal is equals to 1 3 bar 0 11 1 1 2 3 times 0 11 in binary. तो ये तरीका है आपका किसी भी होल नंबर को जो कि डेसिमल में है उसे Binary में कन्वर्ट करने का। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया तो आप 127 को Binary में कन्वर्ट करके हमारे कमेंट में लिख के बताइए, ठीक है। हालांकि ये लाइव क्लास नहीं है, बट कमेंट में लिख के बताएंगे तो मैं उसका आंसर आपको जरूर दूंगा। आगे बढ़ते हैं। ये तो था अगर होल नंबर है यानी कि इंटीजर है, बट अगर हमारा नंबर इंटीजर के बजाय फ्रैक्शनल हो तो क्या करें। देखिए, अगर हमारा नंबर फ्रैक्शनल है यानी कि इसमें इंटीजर पार्ट भी है और फ्रैक्शनल पार्ट भी है, डेसिमल पार्ट भी है, अगर इसे कन्वर्ट करना हो तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इंटीजर पार्ट को अलग से कन्वर्ट करते हैं जैसा अभी किया था, फ्रैक्शनल पार्ट को अलग से करेंगे। इंटीजर पार्ट को करने का तरीका तो आपको हमने बताया, division by 2, remainder side by side लिखते जाएंगे, फिर रिमाइंडर को विपरीत दिशा में लिख देंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा।
बट अगर हमें फ्रैक्शनल पार्ट को करना है कन्वर्ट Binary में, तो हम क्या करते हैं, फ्रैक्शनल पार्ट को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। वहां पे डिवाइड कर रहे थे, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे। जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो जो होल नंबर पार्ट आया उसको हम साइड बाय साइड लिखते चलेंगे और बाद में ये सारे होल नंबर्स को जो भी हमने साइड बाय साइड लिखा है उसको हम सीधे ऑर्डर में, जिस ऑर्डर में आया था उसी ऑर्डर में, विपरीत दिशा में नहीं, सीधे ऑर्डर में लिखेंगे तो वो हमें आंसर मिल जाएगा। और ये कब तक मल्टीप्लाई करेंगे, इसका आंसर है जब तक आपका फ्रैक्शनल पार्ट जीरो ना हो जाए या फिर आपको रिक्वायर्ड नंबर ऑफ प्रिसीजन ना मिल जाए। जैसे मान लेते हैं डेसिमल नंबर में हमारे पास दशमलव के बाद 2 डिजिट है, तो हम Binary में उसे तब तक करेंगे जब तक कि Binary में दशमलव के बाद कम से कम 3 गुना या 4 गुना ना आ जाए, यानी कि 7 या 8 डिजिट्स तक ले जाएंगे। चले एक एग्जाम्पल करें तो ज़्यादा समझ में आएगा। यहाँ पर हमने एग्जाम्पल एक लिया हुआ है 7.27, इसे हम कन्वर्ट करना चाहते हैं Binary में। अब आप देख रहे होंगे इसमें दो पार्ट हैं, integer part 7, fractional part 0.27। तो 7 को हमने जैसे पहले किया था बिल्कुल वैसे ही डिवीजन बाय 2 से हमने कन्वर्ट किया तो आया 1 1 1। अब हमें 0.27 को कन्वर्ट करना है। आप अपने स्क्रीन पे ध्यान दें, 0.27 को 2 से गुणा किया तो हमें मिला 0.54। अब यहाँ पे होल नंबर में 0 है, यानी इंटीजर पोर्शन में 0 है, तो हमने 0 यहाँ लिख दिया। अब 0.54 को ये जो यहाँ पर है इसको हम 2 से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा 1.08। ये 1 को हमने यहाँ लिख दिया। अब 0.08 इसमें 2 का गुणा करेंगे तो आ जाएगा 0.16, ये 0 हमने यहाँ लिख दिया। 0.16 को 2 से गुणा करेंगे तो आएगा 0.32, ये 0 हमने यहाँ लिख दिया। 0.32 को फिर से हम 2 से गुणा करेंगे तो आएगा 0.64, ये 0 हमने यहाँ लिख दिया। 0.64 को 2 से गुणा करेंगे तो आएगा 1.28। अब 1.28 में 1 है, ये 1 हमने यहाँ लिख दिया। 0.28 को हम फिर 2 से गुणा करेंगे तो 0.56, ये 0 हमने यहाँ लिख दिया। 0.56 को हमने 2 से गुणा किया तो 1.12, ये 1 हमने यहाँ रख दिया। अब आप देख रहे होंगे कि दशमलव के बाद 1 2 3 4 5 6 7 8 डिजिट तक हो गए हैं, अभी भी ये 0 नहीं हुआ है। हम इतने से संतुष्ट हो जाएंगे। यानी कि अगर 0.27 को लिखें तो हम सीधे ऑर्डर में 0 1 0 0 0 1 0 1, तो 0 1 0 0 0 1 0 1, ये हमारा Binary में डेसिमल का हो जाएगा। तो अगर दोनों को मिला दें तो आंसर हो जाएगा 111.01000101।
तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। फिर भी हम एक और करके दिखाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है 6.25, ये एक डेसिमल Number System में नंबर है, इसे हम कन्वर्ट करना चाहते हैं Binary में। तो 6 को हम पहले कन्वर्ट कर लें। 6 को हम कन्वर्ट करेंगे वही पुराने मेथड से, 2 3 टाइम्स रिमाइंडर 0, फिर 2 1 टाइम्स रिमाइंडर 1, फिर 2 से भाग दीजिए 0 टाइम्स रिमाइंडर 1। तो ये हो जाएगा 6 का जो कन्वर्जन होगा, नीचे से ऊपर की तरफ लिखिए 1 1 0। अब दशमलव पार्ट के लिए हम अलग से करेंगे। दशमलव पार्ट के लिए करना होगा तो हम क्या करेंगे, मैं इसे मिटा लेता हूं क्योंकि जगह कम है, मैं यहीं पे इसको दशमलव पार्ट को भी करके दिखा देता हूं। चलिए, अब दशमलव पार्ट में हमारे पास है 0.25। 0.25 को अगर 2 से गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा 0.50। तो ये जो इंटीजर पोर्शन है इसको हमने यहाँ पे लिख दिया 0। अब 0.50 मल्टीप्लाइड बाई 2 ये हो जाएगा 1.00, यानी कि 1 आया, ये 1 हमने यहाँ लिख दिया। अब देखिए फ्रैक्शन पार्ट में केवल 0 बचा है, यानी इसके आगे करने की आवश्यकता नहीं है। तो हमारा आंसर ये ऊपर से नीचे की तरफ लिख लीजिए 0 1, और ये हो जाएगा Binary. उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। है बहुत आसान, बस थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस कर लीजिए, हो जाएगा। तो हम आपको एक खुद ट्राई करने के लिए दे रहे हैं, इसका आप आंसर हमें कमेंट में लिख के जरूर बताएं। कमेंट में मैं चेक करके सबका पर्सनली आंसर दूंगा। मेरा क्वेश्चन है 17.725, इसे आप कन्वर्ट करें, ये डेसिमल में है, इसे आप कन्वर्ट करें Binary में। उम्मीद करता हूं कि आप इसे जरूर करके हमें बताएंगे। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अभी तक हमने केवल पॉजिटिव नंबर्स की बात की है, नेगेटिव नंबर्स को रिप्रेजेंट करने का क्या तरीका होगा? अगर हम Binary में कन्वर्ट करें नेगेटिव नंबर्स को तो उसे कैसे करेंगे? देखिए, कंप्यूटर में नंबर को नेगेटिव अगर है उसे करना चाहें तो माइनस साइन पहले रख सकते हैं, बट कंप्यूटर रिप्रेजेंटेशन में ऐसा नहीं किया जाता है। तो कंप्यूटर रिप्रेजेंटेशन में हम क्या करते हैं, नेगेटिव नंबर्स के लिए हम अपने जो भी नंबर है उसके साथ एक एक्स्ट्रा डिजिट शुरू में जोड़ देते हैं, इसे हम लोग कहते हैं साइन बिट, राइट। इस साइन बिट से, इसको हम साइन बिट भी कहते हैं या फ्लैग भी कहते हैं, और इस साइन बिट से हमें पता लग जाता है कि नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव। अगर हमारा साइन बिट 0 है, इसका अर्थ ये हुआ कि हमारा नंबर पॉजिटिव है। अगर हमारा साइन बिट 1 है, इसका मतलब वो नंबर नेगेटिव है। तो जो हमारे पास जब भी नंबर है उसके दो पार्ट हो गए, एक पार्ट तो हो गया मैग्नीट्यूड और दूसरा पार्ट हो गया उसका साइन। तो साइन बिट बताएगा हमारा नंबर क्या है, सॉरी नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव है, और मैग्नीट्यूड बताएगा कि हमारा नंबर कितना है। ठीक है, तो ये एक्स्ट्रा बिट से हम क्या करते हैं, नंबर को रिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं। The representation of magnitude of the positive number is easy, उसमें कोई चेंज की आवश्यकता नहीं है, हम जैसे वहां पे कन्वर्ट करते थे वैसे यहाँ पे भी करेंगे। अब यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन के तीन तरीके हैं, जरा सा उसको देखें। पहला तरीका है साइन मैग्नीट्यूड मेथड, दूसरा तरीका है वंस कॉम्प्लीमेंट मेथड, और तीसरा तरीका है टूस कॉम्प्लीमेंट मेथड। हम बारी बारी से ये तीनों मेथड देखेंगे और फिर हम डिस्कस करेंगे कौन सा मेथड ज्यादा उपयुक्त है, तीनों में से कौन सा मेथड ज्यादा उपयुक्त है और क्यों। जरा देखते हैं। पहला मेथड है साइन मैग्नीट्यूड मेथड। इस साइन मैग्नीट्यूड मेथड में जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया, हम नंबर के साथ एक बिट शुरू में और लगा देंगे जिसको हम कहेंगे साइन बिट। अगर साइन बिट 0 है, इसका अर्थ ये हुआ कि हमारा नंबर पॉजिटिव है। अगर हमारा साइन बिट 1 है, इसका मतलब हमारा नंबर नेगेटिव है। अब यहां पे देखिए, हमने एग्जाम्पल के लिए एक नंबर लिया है +6। अगर हम +6 को रिप्रेजेंट करें तो ये हो जाएगा 0 0 1 1 0। अगर इसे 5 बिट में रिप्रेजेंट करें तो ये हो जाएगा 0 0 1 1 0, राइट। तो अगर हमें ये पॉजिटिव नंबर है तो इसके पहले देखिए यहाँ पे हमने एक एक्स्ट्रा बिट लिया है, इसे कहते हैं साइन बिट, ठीक है। और ये हमने इसके पहले लगा दिया तो इसको देख के पता लग रहा है ये पॉजिटिव है, तो 0 0 0 1 1 0 ये रिप्रेजेंट करता है हमारे +6 को। अब अगर हमें -6 को रिप्रेजेंट करना हो नेगेटिव नंबर तो कैसे होगा? अब देखिए 6 का तो वही रिप्रेजेंटेशन होगा 0 0 1 1 0।
तो हमने एक एक्स्ट्रा बिट लिया और उसके पहले क्या लगा दिया, 1। 1 देखते ही हमें पता लग गया ये कैसा है, नेगेटिव नंबर है। तो ये हमारा हो गया 1 0 0 1 1 0। ये तरीका कहलाता है signed magnitude representation method. But इस तरीके में एक कमी है। वो कमी क्या है, यहाँ पे आप देखिए। यहाँ पे जब आप नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं तो अगर हमारे पास n bit का नंबर है, ठीक है, अगर हमारे पास n bit का नंबर है तो एक बिट तो हमारा चला जाएगा साइन के लिए और बाकी n-1 से हम क्या करते हैं, उसका मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर माइनस n-1 है, अगर यहाँ पे हमने गलती से k लिखा है, आप ये कह सकते हैं जो सबसे छोटा नेगेटिव नंबर होगा वो 2 to the power of n-1 और इसमें से एक कम कर दीजिए, ये हमारा सबसे छोटा नेगेटिव नंबर होगा। और जो सबसे बड़ा पॉजिटिव नंबर होगा वो होगा 2 to the power of n minus 1 minus 1, right. उदाहरण के लिए अगर हमारा 4 बिट का नंबर है तो पहला बिट तो हो गया साइन, 3 बिट से हमारा मैग्नीट्यूड होगा, तो जो सबसे बड़ा नंबर होगा 2 to the power of 3, 2 to the power of 3 मतलब 8, 8 माइनस 1 यानी कि 7। और जो सबसे छोटा नंबर होगा again 2 to the power of 3 minus 1 that is minus 7। जो सबसे छोटा नंबर हुआ वो -7 और जो सबसे बड़ा नंबर हुआ वो हुआ +7, 4 बिट के लिए, ठीक है ना। इसमें जो कमी है आप उसको जरा इस एग्जाम्पल से देखिए। हमने 0 को रिप्रेजेंट किया है। अब देखिए 0 पॉजिटिव 0 भी हो सकता है, नेगेटिव 0 भी होता है। हालांकि 0 का लिए हम कोई साइन लेते नहीं है, बट अगर हम उसे 0 मान के चले पॉजिटिव को और 0 मान के चले नेगेटिव को तो क्या होगा। अब 0 का रिप्रेजेंटेशन तो 0 0 0 0 0 होगा 5 बिट में, है ना, या 4 बिट में देखा जाए तो ये हो जाएगा 0 0 0 0। अब चूंकि अगर इसको पॉजिटिव रखना है तो हम क्या कर देंगे, एक 0 आगे और लगा देंगे, ये हो जाएगा 5 टाइम 0। अब अगर हम 0 को नेगेटिव मान लें तो क्या होगा, 0 का रिप्रेजेंटेशन तो यही होगा 0 0 0 0 4 बिट में, और नेगेटिव के लिए हम लिखते हैं 1, तो 0 का रिप्रेजेंटेशन क्या हो गया नेगेटिव नंबर के लिए 1 0 0 0 0। अब देख रहे हैं 0 तो 0 ही रहेगा पॉजिटिव या नेगेटिव, बट यहाँ पे 0 के लिए हमारे पास दो वैल्यू आ रही है, एक ये और एक ये, तो ये कंफ्यूजन पैदा कर सकता है। इसलिए ये जो मेथड है रिप्रेजेंटेशन करने का, this is not an appropriate method.
ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। शुभम शर्मा जी, आपने लास्ट वीडियो में इसी पे शायद कुछ डाउट रेज किया था। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज अब समझ में आ गया होगा। अगर समझ में अभी भी नहीं आया तो आप कमेंट जरूर करिएगा, मैं दोबारा से कोशिश करूंगा कमेंट में ही या अगेन पर्सनली व्हाट्सएप में मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा। आगे बढ़ते हैं, अगर हम वंस कॉम्प्लीमेंट मेथड से रिप्रेजेंटेशन करें तो कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम ये देख लें वंस कॉम्प्लीमेंट होता क्या है। किसी भी नंबर का, वो देखिए वंस कॉम्प्लीमेंट Binary नंबर का लिया जाता है। अगर किसी भी Binary नंबर का वंस कॉम्प्लीमेंट लेना चाहें तो क्या करेंगे? जैसे मान लेते हैं हमारे पास 6 है, तो 6 का रिप्रेजेंटेशन होता है 1 1 0। अगर 5 बिट में करें तो 0 0 1 1 0। अब इसका वंस कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा? जितने 0 है उसको 1 में बदल दीजिए और जितने 1 है उसको 0 में बदल दीजिए। तो ये 0 है तो ये हो जाएगा 1, ये 0 है तो ये भी हो जाएगा 1, ये है 1 तो ये हो जाएगा 0, ये है 1 तो ये हो जाएगा 0 और ये है 0 तो ये हो जाएगा 1। तो अगर हम 6 Binary में लिखें तो उसका वंस कॉम्प्लीमेंट इस तरह से लिखेंगे 1 1 0 0 1। ये तो हुआ वंस कॉम्प्लीमेंट में रिप्रेजेंट करने का तरीका। ठीक है, is that clear? ध्यान रखिए हम वंस कॉम्प्लीमेंट में केवल नेगेटिव नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं, पॉजिटिव नंबर को नहीं। तो अगर हमारा ये +6 है, उसी एग्जांपल को देखते हैं। अगर +6 है तो हमारा रिप्रेजेंटेशन होगा 0 0 1 1 0 और साइन बिट में हम लिख देंगे 0। तो ये हो गया हमारा +6। अब अगर नेगेटिव नंबर है तो हमने पहले लिया उसका वंस कॉम्प्लीमेंट, ये मिल गया 1 1 0 0 1 और साइन बिट में हम लगा देंगे 1, तो ये हो जाएगा 111 001। तो -6 को इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाएगा। अब इस सिस्टम में क्या होगा, अगेन फिर से वही देखते हैं, इसका रेंज कैसे होगा। अगर हमारा नंबर n bit का है तो पहला बिट तो हमेशा साइन के लिए जाएगा, ये आपको पता है, जिसको हम लोग कहते हैं MSB। पहला बिट को कहते हैं मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट, MSB, ठीक है ना। हमारा MSB तो चला गया साइन के लिए, बाकी बचे n-1 bits. तो हमारे पास जो सबसे छोटा नंबर होगा वो होगा -2 to the power of n minus 1 minus 1, जैसा पहले था। और जो सबसे बड़ा नंबर होगा वो होगा 2n minus 1 minus 1, यानी कि इसमें भी रेंज वही रहेगा, -7, अगर 4 बिट का है तो -7 से लेकर के +7 तक।
इसमें भी वही प्रॉब्लम आएगी जब हम 0 को रिप्रेजेंट करेंगे as positive number as negative number. देखिए अगर 0 को 5 बिट में लिखें तो ये हो जाएगा 1 2 3 4 5। अब पॉजिटिव है तो साइन बिट को हमने कर दिया 0। अब नेगेटिव में करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले 5 बिट का ले लेते हैं वंस कॉम्प्लीमेंट, ये हो जाएगा 5 टाइम्स 1, ठीक है। अब चूंकि हमारा ये नेगेटिव नंबर है तो साइन बिट भी हो जाएगा 1। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे भी 0 के दो रिप्रेजेंटेशन हो गए, एक हो गया 6 टाइम्स 0 और एक हो गया 6 टाइम्स 1। तो यहाँ पे कंफ्यूजन हो गया कि 0 कौन सा है, ये है पहला वाला या दूसरा वाला। जब भी किसी एक नंबर के दो रिप्रेजेंटेशन होंगे तो वो हमारे लिए खतरनाक हो जाएगा। तो दोस्तों क्या किया जाए, इससे ये पता लगा कि ये भी हमारा बहुत ही अच्छा मेथड नहीं है नेगेटिव नंबर को रिप्रेजेंट करने का। तो चलिए तीसरे मेथड की तरफ चलते हैं। हमारा तीसरा मेथड है टूस कॉम्प्लीमेंट। टूस कॉम्प्लीमेंट क्या होता है पहले ये समझ लें, फिर हम देखेंगे कि इसको कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। देखिए टूस कॉम्प्लीमेंट हमेशा हम नेगेटिव नंबर का लेते हैं, पॉजिटिव नंबर का नहीं लेते। तो अगर कोई भी नंबर है जो कि Binary में है, उसका टूस कॉम्प्लीमेंट लेना है तो हम पहले क्या करेंगे, उसका लेंगे वंस कॉम्प्लीमेंट और उसमें एक जोड़ देंगे। कैसे, जैसे अगर हमें 6 को रिप्रेजेंट करना है Binary में 5 बिट में, तो ये हो जाएगा 1 2 1 1 0। अब इसका वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो हमें मिलेगा 1 1 0 0 1। अब इसमें अगर 1 जोड़ा जाए तो 1 नीचे ऐड करें, बाकी सबको 0 कर लीजिए। ऐड करेंगे, एडिशन के रूल के हिसाब से 1 and 1 is 0, carry 1। ये एडिशन कैसे हो रहा है मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, इसके लिए चिंता ना करें। तो ये 1 0 1 0 0 0 1 0 1 and 1 0 is 1, ठीक है ना। अब अगर इसको, ये हो गया हमारा टूस कॉम्प्लीमेंट। तो टूस कॉम्प्लीमेंट लेने का तरीका हमने आपको बता दिया। अब देखें कि अगर हमें नंबर को रिप्रेजेंट करना हो तो कैसे किया जाएगा, है ना। इसमें भी वही टेक्निक, अगर 6 को करना है तो हमने 6 को 0 0 1 1 0 और उसके आगे 1 0 और लगा दिया। ये साइन बिट 1 2 1 1 0। तो ये हो गया हमारा +6। और -6 के लिए पहले हम 2's complement लेंगे तो 1's complement हो जाएगा 1 1 0 0 1, और इसमें 1 जोड़ा था तो हमें आया था 0 1 0 1 1। अब इसके आगे हम एक 1 और लगा देंगे साइन बिट के लिए, तो ये हो जाएगा हमारा -6। उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। अब इसके बारे में देखते हैं, अगर हम रेंज करें तो क्या होगा, रेंज इसमें चेंज हो जाएगा। अब देखिए 0 के लिए केवल एक रिप्रेजेंटेशन होगा। कैसे? अगर हमारा +0 माना जाए तो 5 बिट में हो जाएगा 3 4 एंड 5, राइट। अब इसका साइन बिट हो गया 0, क्लियर। अब -0 रखना है तो 5 बिट का 1's complement लेंगे तो आ जाएगा 1 1 1 1 1। इसमें 1 जोड़ेंगे तो हमारे पास आ जाएगा क्या, 1 1। अब साइन बिट भी यहाँ पे रख लीजिए, साइन बिट का भी हम लेंगे, और यहाँ पे 1 1 0 कैरी 1, 1 1 0 कैरी 1, 1 1 0 कैरी 1, 0 कैरी 1, 0 कैरी 1, और ये हो गया 0। आप देखेंगे 0 का केवल एक ही, यहाँ पे देखें और यहाँ देखें, दोनों सेम आ रहा है, यानी कि 0 चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, उसका रिप्रेजेंटेशन केवल एक ही आ रहा है। यानी कि अब इसमें हमारा जो रेंज होगा वो रेंज होगा कहाँ से, -2 to the power of n minus 1 to 2 to the power n minus 1 minus 1। यानी कि अगर 4 बिट का नंबर है तो -8 से लेकर के +7 तक जाएगा। तो ये हमारा नेगेटिव नंबर्स को रिप्रेजेंट करने का तरीका हुआ। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर सकते हैं। तो thanks for watching this video. उम्मीद करता हूं कि आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आई होगी। अगर वीडियो की क्वालिटी में, ऑडियो की क्वालिटी में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप उसे निसंकोच हमसे डिस्कस कर सकते हैं। अगर कंटेंट में कोई प्रॉब्लम है या कोई चीज़ आपकी समझ में नहीं आया या कम समझ में आया तो भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। जो लोग वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। यहाँ पे आपके व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होने के लिए QR code दिया है। यहाँ पर आपको YouTube में चैनल खोलने के लिए QR code दिया है। इसको स्कैन करके आप YouTube channel को खोल सकते हैं और वहाँ पर इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसी के साथ हम आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। जय हिंद।